स्वागत है सभी का मेरे YouTube channel पर। आज B.Ed 1st year के लिए टॉपिक लेकर आया हूँ। आपका जो पेपर अधिगम और शिक्षण है उसमें इम्पोर्टेंट टॉपिक है। फोर मार्क्स में या एट मार्क्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चल चलिए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। उपचारात्मक शिक्षण और संवर्धन कार्यक्रम से आपका क्या अभिप्राय है? विस्तृत व्याख्या करें, इसके लाभ और सीमाएँ बताएँ। What do you mean by remedial teaching and enrichment program? Explain in detail. Also state its advantages and limitations. उत्तर देखिए, आंसर क्या रहेगा। शिक्षण चाहे किसी भी स्तर का हो, अधिगम में शत प्रतिशत परिणाम नहीं दे सकता। शिक्षण में शिक्षक विचारों का प्रदान करता है, या हम ये कह सकते हैं कि विषय सामग्री को विद्यार्थियों के सामने रखता है और विद्यार्थी उस सामग्री को ग्रहण करते हैं। अधिगम प्रक्रिया में प्रत्येक शिक्षण के परिणाम के लिए रिक्त स्थान होता है, इसलिए सामान्यतः शिक्षण में पुनः शिक्षण की आवश्यकता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं शिक्षण अधिगम के इच्छित लक्ष्य की ओर नहीं बढ़ता, इसलिए शिक्षण प्रक्रिया में पुनः शिक्षण की आवश्यकता होती है। यह पाँच प्रतिशत या दस प्रतिशत या पचास प्रतिशत और कुछ मामलों में अधिगमकर्ता के अनुसार सौ प्रतिशत तक हो सकती है। यानी जब शिक्षक अपना शिक्षण कार्य पूरा कर लेता है और शिक्षण कार्य पूरा होने के बाद भी अगर विद्यार्थियों को समझ में नहीं आता है तब क्या किया जाए। प्रत्येक कक्षा में विद्यार्थियों में व्यक्तिगत विभिन्नताएँ होती हैं। शिक्षण प्रक्रिया में कुछ अधिक शीघ्रता से सीखते हैं, कुछ सीखने की गति बहुत कम रखते हैं। यह दर्शाता है कि शिक्षण की प्रत्येक स्थिति में उपचारात्मक शिक्षण की बहुत आवश्यकता है। उपचारात्मक शब्द उपचार शब्द से बना है, जिसका अर्थ है दोषों में से गुण निकालने का तरीका। जैसे एक डॉक्टर के पास एक मरीज जाता है और डॉक्टर उसका चेकअप करके दवाइयाँ देता है, उसी प्रकार कक्षा में विद्यार्थी अनेक समस्याओं का सामना करता है और अध्यापक उनका उपचार करता है। प्रत्येक स्थिति की समस्या का उपचार किया जा सकता है। शिक्षा का दिमाग खोजपूर्ण होना चाहिए और विद्यार्थियों को भी इसके लिए प्रेरित किया जाना चाहिए। शिक्षक को निरंतर रूप से विद्यार्थियों की समस्याओं के बारे में सोचना चाहिए, उनके कारण ढूंढने चाहिए, भाई वो समस्याएं क्यों आई हैं। विद्यार्थियों को भी ऐसा बनाना चाहिए कि वे अपनी समस्याओं और उनके कारणों के बारे में सोचें। शिक्षक और अधिगमकर्ता को संयुक्त रूप से प्रयास करना चाहिए जो विद्यार्थियों के अधिगम में निश्चित रूप से सहायता करेंगे।
प्रत्येक यह सोचता है कि उपचारात्मक शिक्षण केवल कमज़ोर विद्यार्थियों के लिए है। वास्तव में यह विद्यार्थियों के लिए है। श्रेष्ठ विद्यार्थी भी उपचारात्मक शिक्षण से सर्वश्रेष्ठ हो सकते हैं और एक विशेष आदर्श तक पहुँच सकते हैं। उपचारात्मक शिक्षण प्राचीन समय से ही लोकप्रिय रहा है। पिछले पचास वर्षों से उपचारात्मक शिक्षण की कक्षाएँ चलती रहती हैं। उस समय शिक्षक निस्वार्थ भाव से पूरी लगन और निष्ठा से विद्यार्थियों को पढ़ाते थे। उस समय भौतिकवादी युग नहीं था, तब लोग केवल पैसे के लिए काम नहीं करते थे। वास्तव में उपचारात्मक शिक्षण संबंधी शिक्षण और पुनः शिक्षण का किया जाना उपचारात्मक शिक्षण है, जहां व्यक्ति को विभिन्न प्रकार से अध्ययन में समृद्ध किया जाता है। उपचारात्मक शिक्षण और संवर्धन कार्यक्रम के बारे में एक साधारण प्रश्न से बोध हो सकेगा, किन के लिए उपचारात्मक शिक्षण और संवर्धन कार्यक्रम हो सकता है। यह उन विद्यार्थियों के लिए हो सकता है जो किसी एक विषय में कमज़ोर हैं, ऐसे विद्यार्थी जो परीक्षा में फेल हो चुके हैं, ऐसे विद्यार्थी जो धीमी गति से सीखते हैं या प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए भी उपचारात्मक शिक्षण हो सकता है। अगर उद्देश्य की बात की जाए, विद्यार्थियों की कमजोरियों को दूर करना, ऐसे विद्यार्थियों को कक्षा के दूसरे विद्यार्थियों के समान लाना और विद्यार्थियों की अध्ययन की कमी को पूरा करना। उपचारात्मक शिक्षण कार्यक्रम को कैसे सफल बनाएं? उपचारात्मक शिक्षण में विद्यार्थियों का उपचारात्मक शिक्षण की कक्षाओं में उपस्थित रहने के लिए चुनाव करना चाहिए। समूह के सभी विद्यार्थी समान स्तर के होने चाहिए और उनकी समान समस्या होनी चाहिए। शिक्षक को अपने विषय का पूरा ज्ञान हो, उसे खोज करता होना चाहिए जो सभी प्रकार की परिस्थितियों में संभाल सके। कक्षा का समय सभी को उपलब्धता के आधार पर होना चाहिए। यह यह समय स्कूल के आरंभ होने से पहले और स्कूल छुट्टी के बाद का होना चाहिए। विद्यार्थियों से इसकी सामान्य फीस ली जा सकती है। स्कूल बिना फीस के भी कक्षा चला सकता है। उपचारात्मक शिक्षण और संवर्धन कार्यक्रम को प्रभावशाली बनाने के लिए आवश्यकता है इससे संबंधित अधिकारियों को गंभीरता से इस विषय के बारे में सोचना। इससे विद्यार्थियों के ऊपर बोझ न हो और किसी का उद्देश्य कमाना ना हो। अब लाभ की अगर बात करें, एडवांटेजेस, प्रत्येक विद्यार्थी संतुष्ट होता है क्योंकि प्रत्येक पर व्यक्तिगत ध्यान दिया जाता है। उपचारात्मक शिक्षण के लिए विद्यार्थी को विभिन्न वर्गों में बांटा जा सकता है और उनकी आवश्यकताओं के अनुसार उपचारात्मक शिक्षण को शुरू किया जाता है।
स्कूल का प्रत्येक विद्यार्थी इच्छित लक्ष्य तक पहुँचने के योग्य हो जाता है। स्कूल भी सभी विद्यार्थियों के लिए आवश्यक कार्यक्रम करवाता है और माता-पिता को चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती। उपचारात्मक शिक्षण के द्वारा विद्यालय विद्यार्थियों को सही दिशा में प्रोत्साहित करता है, जो उन्हें खुशी प्रदान करते हैं और जीवन उद्देश्य की ओर अग्रसर होते हैं। उपचारात्मक शिक्षण आवश्यकता और अनुसंधान पर आधारित है, जो विद्यार्थियों को उपचार संबंधी दिशा निर्देश देता है, इसलिए विद्यार्थियों के समय और शक्ति व्यर्थ नहीं होती। शिक्षक के लिए अगर लाभ की बात करें, उपचारात्मक शिक्षण जो नियमित कक्षा शिक्षण से पहले या बाद में होता है, अध्यापक को विद्यार्थियों की समस्याओं को दूर करने में सहायता करता है। इसलिए नियमित कक्षा कक्ष में अध्यापक अपनी सामान्य गति से पढ़ा सकता है। अध्यापक के परिणाम में सुधार होता है, जिससे उसका अपना एक नाम होता है। विद्यालय में एक शिक्षण में सुधार होता है, इससे विद्यालय का जो वातावरण होता है, शैक्षिक वातावरण, वो समृद्ध बनता है और विद्यालय पर किसी भी प्रकार का नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता, सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। अब इसकी अगर लिमिटेशंस की बात करें, सीमाएँ की बात करें, कुछ विद्यार्थी कमज़ोर रह जाते हैं, दूसरे विद्यार्थियों के योग्य नहीं हो पाते या उनके समान नहीं चल पाते। कुछ प्रतिभाशाली विद्यार्थी असंतुष्टि महसूस करते हैं क्योंकि ऐसे विद्यार्थियों के लिए शिक्षक उनकी अपेक्षाओं पर खरे नहीं उतरते। इसलिए हम देखते हैं कि प्रत्येक कार्यक्रम की लाभ और कमियां तो होती ही हैं। इन कमियों को शिक्षकों के संयुक्त प्रयास से दूर किया जा सकता है। निश्चित रूप से जब ऐसे कार्यक्रम संयुक्त प्रयास से किए जाएंगे तो कोई कारण नहीं कि कार्यक्रम असफल होगा या निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करने से वंचित होगा। तो ये था प्रिय विद्यार्थियों आप लोगों के लिए एक important Question आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Thank.